केंद्र सरकार ने अभी हाल ही में Andaman Nicobar द्वीप समूह की राजधानी Port Blair का नाम चेंज करके कर दिया है Sri Vijaya Puram. हालांकि इसके पहले भी केंद्र सरकार ने कई सारे स्थानों के नाम परिवर्तन किए हैं और वो इसलिए किए हैं क्योंकि यह कहीं ना कहीं औपनिवेशिक यादों से जुड़े हुए थे। जैसे कि दिल्ली में राजपथ का नाम उन्होंने कर्तव्य पथ कर दिया और अभी थोड़े दिन पहले ही, यानी कुछ सालों पहले, Andaman Nicobar द्वीप समूह के तीन द्वीप, रॉस द्वीप का नाम कर दिया था सुभाष चंद्र बोस द्वीप, वहीं नील द्वीप का नाम कर दिया था शहीद द्वीप, हेवलॉक द्वीप का नाम कर दिया था स्वराज द्वीप, और उसी कड़ी में अब Port Blair का नाम चेंज करके कर दिया है Sri Vijaya Puram द्वीप। Port Blair का नाम ब्रिटिश नौसेना के अधिकारी आर्चीबाल्ड ब्लेयर के नाम पर रखा गया था, क्योंकि आर्चीबाल्ड ब्लेयर ने सबसे पहले Andaman Nicobar द्वीप समूह का सर्वेक्षण किया था। हालांकि उन्होंने भारत, ईरान के कई समुद्री तटों का भी सर्वेक्षण किया था और उन्हीं के सर्वेक्षण से प्रभावित होकर इस स्थान का नाम Port Blair रखा गया था। इसके पहले इस स्थान का नाम विलियम कॉर्नवालिस के नाम पर कॉर्नवालिस द्वीप रखा गया था, लेकिन बाद में इसे Port Blair कर दिया गया था। Port Blair के ऐतिहासिक महत्व को देखें तो चोल शासक राजेंद्र प्रथम, जो कि राजराज प्रथम के पुत्र थे, उन्होंने अपनी श्री विजय द्वीप की विजय अभियान में अपना नौसैनिक अड्डा Andaman Nicobar में ही बनाया था और इस अभियान में श्री विजय द्वीप अर्थात इंडोनेशिया के शासक विजयोतुंग वर्मन ने राजेंद्र प्रथम के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया था। स्वतंत्रता संग्राम के समय हम देखें तो यहीं पर सेल्यूलर जेल थी और यहाँ पर ही स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को काला पानी की सजा दी जाती थी, जिसके तहत वीडी सावरकर जैसे स्वतंत्रता सेनानियों को भी सजा दी गई थी। अगर हम आगे के समय में बात करें तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जापान ने इस द्वीप को अंग्रेजों से छीन लिया था, जिसे बाद में आज़ाद हिंद सरकार को जापान ने यह द्वीप दे दिया था और इसी कारणवश सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ पर पहली बार तिरंगा झंडा को फहराया था। Thank you.
For more details and knowledge, contact us and download our app from Play Store. Thank you.